हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। क्या कह रहा है देखो, यहाँ पर आपको गिवन है ए मैट्रिक्स गिवन है, then find this condition. अब मैं यहाँ पर बहुत सारे रिमार्क्स वाले जो हमने इंट्रोडक्शन पार्ट में पढ़े थे फॉर्मूला छोटे छोटे वो यूज कर रहा हूँ। अगर मुझे एडजॉइंट ऑफ ए फाइंड करना है तो उसके लिए मैं फॉर्मूला लगा सकता हूँ ए की power n minus one. And what is n? N is order of matrix. तो इसका मतलब सबसे पहले मुझे यहाँ पर ए का डिटर्मिनेंट निकालना है। Eight three two two, two eight जा सिक्सटीन, टू थ्री जा सिक्स, कितना हो गया ten is not equal to zero दिख रहा है, नॉन सिंगुलर है। तो जो आपका एडजॉइंट ऑफ ए है ना, उसकी जगह आपको ए का डिटर्मिनेंट लिखना है, यानी कि जो कि टेन है, और पावर में कितना ऑर्डर है ये टू, टू माइनस वन यानी कि टेन ही आंसर आ गया। बताओ समझ में आया क्या? क्लियर है यहाँ तक समझ में आ गया सभी को? ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट देखो, if A is a square matrix of order three then A is and this is. तो कैसे करेंगे, अभी वाला जो फॉर्मूला लगाया वही लगाओ। इसका फॉर्मूला होता है ए एन माइनस वन, इसकी वैल्यू फाइव है, एन की वैल्यू थ्री माइनस वन क्योंकि ऑर्डर is to ये खुद बता रहा है, फाइव की पावर टू मतलब कि ट्वेंटी फाइव। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? नेक्स्ट देखो, if A is a non-singular matrix of square matrix of order three such that this condition is given। अब हमें पता है कि एडजॉइंट ऑफ ए जो रहता है उसका वैल्यू क्या रहेगा, ए की पावर एन माइनस वन। इसकी वैल्यू कितनी है, सिक्सटी फोर है, और इसकी वैल्यू हमें पता नहीं है अभी, ऑर्डर थ्री है तो थ्री माइनस वन कर दें तो इसकी पावर हम क्या बोल सकते हैं, टू बोल सकते हैं। कितना निकल के आएगा, प्लस माइनस में एट निकल जाएगा ए का वैल्यू। इसका मतलब हैंस जो ए का डिटर्मिनेंट है वो क्या है, पॉजिटिव एट और नेगेटिव एट। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? Question fifth part three complete. Next देखो, if A is a square matrix order three such that this condition is this and find this this. ठीक है, तो हमें पता है जब भी हम A adjoint of A determinant इसको जब सॉल्व करते हैं तो ये थ्री बाहर निकलता है बट पावर ऑफ एन के साथ, पावर ऑफ एन के साथ, एन मतलब ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स है ना, n is order of matrix and this is adjoint of A. अब थ्री की पावर थ्री हो जानी चाहिए यहाँ पर, ठीक है, ये अभी इसको एन ही रखो, नेक्स्ट वाली स्लाइड में रख लेना। और ये एडजॉइंट का मतलब क्या होगा, ए की पावर एन माइनस वन। इस एन को थोड़ा सा साफ लिख देता हूं मैं, समझ में आ रहा है दोनों में क्या डिफरेंस है। ये एन है और फिर इसकी पावर एन माइनस वन है ना, एन कितना ऑर्डर है, थ्री है, और ये थ्री माइनस वन, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन है। आ, इसकी वैल्यू कितनी हो गई हमारे पास, माइनस टू और थ्री माइनस वन यानी टू।
टू टू ज़ा कितना हो गया फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, फोर टू ज़ा eight, nine ten, one hundred eight. बताओ समझ में आया क्या? क्लियर है आंसर सभी को? फिफ्थ का फोर्थ पार्ट कंप्लीट। नेक्स्ट देखो कहाँ चला गया, इस पर आ जाओ। ए इनवर्स का डैश निकालना है आपको, ठीक है। तो हमें पता है कि ये जो ए इनवर्स मुझे फाइव गिवन दे रखा है, इसका मतलब यहाँ पर ए का और ए इनवर्स का अपन को क्या पता है, ए और ए इनवर्स इक्वल्स टू क्या रहता है, आई रहता है, आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है, अपन को पता है यहाँ पर, ठीक है। अब मैं ये कह रहा हूं आपसे कि अगर मुझे मेरे पास ए की वैल्यू गिवन है मेरे पास, है ना, और मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है, तो मैं क्या कह सकता हूँ, बोथ साइड, है ना, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, इसके आइडेंटिटी, इसका डिटर्मिनेंट सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा आपके पास, देखो ये वन जीरो जीरो रहता है, zero one zero zero one zero zero one, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो वन निकल के आएगा और इसको मैं सेपरेट कर सकता हूँ डिटर्मिनेंट में। अब इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू तो फाइंड करनी है, इसकी वैल्यू मेरे पास देखो फाइव गिवन है, है ना, गिवन फाइव को नीचे भेज दो। बताओ समझ में आया क्या? यानी ए डिटरमिनेंट का वैल्यू आ गया वन अपॉइंट फाइव। क्लियर है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट देखो सिक्स केस, ठीक है, यहाँ पर ही वैल्यू दे रखी है, ए दे रखी है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम ए इनवर्स फाइंड कर लेते हैं। क्या करेंगे इसमें, पहले एडजॉइंट के निकालने के लिए पहले कोफैक्टर निकालेंगे। A one one, A one one कैसे निकालेंगे, ये गया ये गया minus two, A one two minus आएगा, ये है ना minus two, A one two, ये गया ये गया minus five, A two one minus आया, ये गया ये गया टू आ गया, ठीक है। अब सुनो, सबसे पहले हम निकालते हैं एडजॉइंट ऑफ ए। कैसे निकालेंगे adjoint of A, minus two minus five minus three and two, और इसका transpose minus two minus five minus three and two, ठीक है। अब ए इनवर्स निकालो, अच्छा ये और निकाल दो, ए का डिटर्मिनेंट भी सॉल्व कर दो ना, two five three and two, two two ज़ा माइनस फोर माइनस थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, टू टू ज़ा फोर थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, माइनस का नाइनटीन हो गया, ठीक है। तो वन अपॉन ए का determinant of adjoint of A, ये है आपके पास minus one by nineteen value है, और इसका वैल्यू कितना आया है मेरे पास, minus two minus five minus three and two. इस माइनस के साइन को अंदर मल्टीप्लाई कर दूं सबसे, तो बाहर तो पॉजिटिव का हो गया और अंदर टू फाइव थ्री और ये नेगेटिव हो गया। ये मेरे पास ए इनवर्स का वैल्यू आ गया है ना। अब देखो जो चीज फाइंड करनी थी, A inverse equals to K A, इसमें पुट कर सकता हूं मैं इस वैल्यू को, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पर आ जाते हैं, यहाँ पर सॉल्व नहीं होगा।
A inverse equals to K A. A inverse की वैल्यू देखो वन अपॉन नाइनटीन और two five three minus two equals to K A. यहां तक समझ में आ गया सभी स्टूडेंट्स को, ठीक है। अब देखो इस वैल्यू को देखो और इस वैल्यू को देखो, दोनों सेम ही तो है, है तो सेम, तो इसकी जगह भी मैं ए ही पुट कर दूं। अब ये ए से कैंसिल आउट हो गया तो वन बाय नाइनटीन बचा यहाँ पर के का वैल्यू। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे? तो this is complete part six of question number fifth. Next देखो सेवन पे आते हैं, ठीक है। यहाँ क्या कह रहा है, A dot adjoint of A equals to this. अब हमें पता है कि ए एडजॉइंट ऑफ ए जो होता है ना, आपके पास ए डिटर्मिनेंट आइडेंटिटी रहता है ऑफ थ्री। थ्री क्यों बोल रहा हूं मैं यहाँ पर, क्योंकि हम यहाँ पर डिनोट करके चल रहे हैं इस तरीके से कि थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स है यहाँ पे। अब आप क्लियरली देख सकते हो यहाँ पर कि जो आपके पास ए का वैल्यू है adjoint of A equals to, यहाँ में से आ, ये जो वैल्यू दे रखी है मेरे पास, क्या दे रखी है मेरे पास वैल्यू थ्री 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 दे रखा है। आपको दिख रहा है यहाँ पर कॉमन वाली कंडीशन मिल रही है ना, तो क्या कंडीशन निकालेंगे हम इसके अंदर से, यहां से अगर हम थ्री कॉमन निकाल दें तो क्या बचेगा one zero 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 one zero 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 one, ठीक है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, एकदम एकदम ओके है, ठीक है। ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब मैंने आपको अभी फॉर्मूला बताया, ये जो वैल्यू अगर इससे कंपेयर हो रही है तो ये वाली वैल्यू भी इससे कंपेयर होनी चाहिए। अगर मैं इस वैल्यू से इसको कंपेयर करता हूँ, ठीक है, यहाँ लिख रहा हूँ बिकॉज ऑफ ए, तो यहाँ पर आपके पास ए डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी आएगी, थ्री आ जाएगी। कितनी आएगी, ए डिटर्मिनेंट की वैल्यू आपके पास थ्री आ जाएगी। बताओ समझ में आया यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक। अब जो चीज आपको फाइंड करने को बोल रहा है उस पर नजर डालो। हमें बोल रहा है एडजॉइंट ऑफ ए का डिटर्मिनेंट सॉल्व करना है, तो हमें पता है इसका मतलब क्या होता है, ए की power n minus one, N मतलब ऑर्डर, ऑर्डर कितना है थ्री माइनस वन, इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है थ्री और इसकी पावर हो जाएगी टू, तो थ्री की पावर हो गई टू यानी कि नाइन। बताओ समझ में आया क्या, ये हमने निकाल लिया है adjoint of A determinant equals to nine. बताओ क्या समझ में नहीं आया। तो this is complete question number fifth for exercise 4.4।